Hello friend, Priya spicy kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मसाला फ्रेंच फ्राई। बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही चटपटा फ्रेंच फ्राई। चलिए अभी हम शुरू करते हैं। ये मैं दो मीडियम साइज़ आलू ली हूँ और उसको इस साइज़ में कट कर दी हूँ। बॉयल नहीं करना है, बस इस तरह से ही कट कर दीजिए। ये देखिए, ज़्यादा मोटा भी नहीं रखा हूँ, ज़्यादा पतला भी नहीं है, मीडियम साइज़ का है। हम उसको पहले मैरिनेट कर लेते हैं। दो चम्मच इधर में डालें कॉर्नफ्लावर, कॉर्नफ्लावर ऐड कर लेते हैं। उसके बाद हम डालेंगे हाफ टी स्पून नमक। नमक का आप स्वाद अनुसार ऐड कीजिए। और वन टीस्पून हम डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, वन टीस्पून हम डालेंगे धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून उसमें हम ऐड करेंगे जीरा पाउडर डाल देते हैं। और थोड़ा सा हम Ajwain ऐड करेंगे और थोड़ा सा हाथ से इस तरह से उसको मसल के डाल देते हैं। और उसके बाद हम ऐड कर लेंगे वो थोड़ा सा अदरक और दो हरी मिर्च की पेस्ट, वन टीस्पून होगा, उसको मैं पेस्ट कर दी थी। उसको डाल के सारे चीज़ों को अच्छी तरह से हमको मिक्स करना है। हमको पानी ऐड नहीं करना है, बस इसे ही मिक्स करके तैयार कर देना है। अच्छी तरह से आलू के साथ सारे मसाला हमारा लग जाएगा। देखिए मिक्स हो गई है तो हम फ्राई करते हैं। गैस में कढ़ाई चढ़ा दी हूँ, ऑलमोस्ट तेल भी गर्म कर दी हूँ, हल्का सा गर्म भी हो चुकी है। तो इसी से हम फ्राई करेंगे। तो आलू को उसमें डाल देते हैं। एक एक करके हम सारे आलू को उसमें ऐड कर लेंगे। ये देखिए, मैं चम्मच से मदद से सारे आलू को उसमें ऐड कर दे रही हूँ। जब सारे आलू को ऐड कर देंगे उसके बाद ये देखिए मैं सारा आलू को ऐड कर दी हूँ। हम फट से पलटी नहीं करना है, नीचे की तरफ हो जाएगी तब हम पलटी करेंगे। ये देखिए नीचे की तरफ हो गई है तो हम पलटी भी कर लेते हैं। उसको इस तरह से हम फ्राई करना है, क्रिस्पी बनाना है और गोल्डन कलर बनाना है और फ्राई करना है। बहुत ही क्रिस्पी बनती है, खाने में बहुत ही टेस्टी है। अब चटपटा स्नैक्स है, इस तरह से आप फ्राई करके टी टाइम स्नैक्स खा सकते हैं। टेस्टी भी रहती है और चटपटा भी रहती है। अगर रेसिपी आप लोग को अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा अगली वीडियो की notification के लिए। ये देखिए, ये हमारा ऑलमोस्ट फ्राई हो गई है, बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हो गई है। तो अभी हम प्लेट में निकाल देते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी बनी है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। एक बार ज़रूर आप घर में ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा मेरा रेसिपी।